जहीं दोस्तो मैं AJ आप लोग के अपने चैनल दोस्त IQ में एक नए वीडियो में स्वागत करता हूँ जी दोस्तो काफी दिनों के बाद रिजल्ट आ गया है अब हम लोग बात करेंगे कि डोकिमेंस वेरिफिकेशन में क्या प्रोसेस होता है जी दोस्तो आप लोग के बहुत प्रोसेस में मिल जाएगी इससे पहले अगर आप लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेर करें ताकि सभी लोग को पता चले कि वेरिफिकेशन का क्या प्रोसेस होता है कितने डोकिमेंस बारे में फूल डीटेल में बताया जाता है और उसकी लोकेशन के बारे में भी आपको अच्छे से बताया जाता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड के या वीडियो को सेर करिए बात करते हैं डोकुमेंस बैरिफिकेशन के ऊपर चलिए दोस्तों बात कर लिया जाए फ़र्स्ट नंबर डोकेमेंस की बात की जाए तो हाइस्कुल का मार्षीट लगेगा यानि कि क्लाश 10 का मार्षीट लगेगा जिसके थ्रू आप लोग ने उस फार्म की अप्लाइग किया था जिसके थ्रू आप लोग का सेलेक्शन हुआ है अगर आपके पास इस नमें प्रजेंट टाइम में मारसीट नहीं है तो आप लोग अपने कॉलेश से जाई है और मारसीट निकलवाई है अगर मारसीट गूम हो गई है तो आप लोग किसी साइबर वाले के पास से निकलवा लिजिए अच्छे से और उसका अच्छे से वेरिफिकेशन करवा कि अपने पास रख लिजिए अब बात की जाए इसके कितने कॉपी लगेंगे जिस दोस्तों सबसे ज्यादा यही माइंड में हम लोग के चलता इसके कितने कॉपी लगें कोपी की बात की जाए तो यहाँ पे आपको दो कॉपी लगेंगे यानि कि एक ओरिजिनल होगा और इसके दो कॉपी लगेंगे यानि कि टोटल आपको यहाँ पे तीन कॉपी आपके पास यहाँ पर रखनी है चलिए हम लोग बात कर लेते हैं आप सेकेट नंबर डॉक्मेंस के ऊपर अब बात की जाए दोस्तों में लमें में नहीं हो गात् испыт कोई आप अधर आईड़ी ले जा सकते हैं अडय की बात कि यहां पर आप आदार कार्ड का ले सकते हैं तो आप TL में यानि प में आप पैंकर ले सकते हैं या सकते हैं या यहां पर अधार राज़िक बात कि जातो अब बात की जाए इसके कितने कोपी लगने वाले हैं तो जी दोस्तो एक तो आप यहां आपका मैं होगा यानििक लोगा और यहां पर आपको किसके दो दो कोपी देने होंगे अपने पास रखना पड़ेति को सिकै độ नमबर बात की जा तो आपको यहां पे काज सर्टिफिकेट देना होगा जी दोस्तों काज सर्टिफिकेट देना होगा वह अभी ज्यादा पूराना काज सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए आपके पास ने तो आपको बहुत ज्यादे प्रॉब्लम हो सकती है वेरिफिकेशन क समय बट आपको verification के लिए पंदर दिन टाइम दिया जाता है आप चाहिए तो दूसरा भी वनवा सकते हैं उसमें कुछ problem नहीं होने वाली है तो आपका जो selection की process की बात की जाए तो उसमें main आपका original होगा और इसके बाद आपके दो इसको copy रखने पड़ेंगे यानि की टोटल आपको यहां पर तीन कोपी आपके पास होने चाहिए चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं थार्ड नंबर डॉक्मेंट्स के उपर अब बात की जाए computer certificate जी दोस्तों इसमें main character बात की जाए तो computer certificate की होने वाली है क्योंकि इसमें सबसे पहले requirement में दे दिया गया था कि आपको basic computer knowledge होना चाहिए तो अब बात की जाए कि कौन-कौन से computer certificate इसमें चल जाएंगे जी दोस्तों बात की जाए कौन-कौन से computer certificate चल जा रहा है कहीं कहीं accept नहीं किया जा रहा है तो आप लोग के पास अगर एक दो ज्यादा मतलब computer certificate है तो आप लोग उसको भी साथ में लेके जाए फर्स नमबर पर अगर आपने DCA किया है तो इसको ले लिजेगा अगर आपने ACA किया है तो वह भी आप डख सकते हैं और अगर का चांस बहुत जातर बन जाएगा और बात कि जाए अगर आपने प्रधान मंत्री कोसल भी कास से computer certificate किया है तो भी उसे आप लोग साथ में लेके जाए जिस तो उससे भी कुछ लोगों का सेलेक्शन हुआ है और कुछ लोगों का मतलब कि उसके थूरू reject भीवा है तो जित तो यहां पर देख सेतन है रिसिडेंस certificate लगेगा जो आपके सिलेक्षन में मेन किरदार निवाने वाला है कि आप से बिलॉंग करते हैं क्या process होने अगर आपके पास यह ज्यादा पुराना है तो आप लोग अभी किसी साइबर वाले के पास जाईए रजिस्टेशन करवाईए और एक अच्छा सा नया बन वाली तो ज्यादा पुराना भी नहीं होना चाहिए ने तो आपको सेलेक्शन पीशना लोगा और इसके आपको दो को बीच चाहिए यानि कि टोटल याँ पर दीन कोपी लगने वाला है है के जूसतों बात की जाएब किरेक्टर certificate के उपर इसके कितने copy लेंगे वह अभी हम लोग पता करेंगे बात की जाए character certificate के उपर तो यह दो टाइप के होते हैं एक आपको college के थुरू मिलता है और एक आपको यहाँ पर gram प्रदान के थुरू मिलता है तो आपको जो असानी हो उसके थुरू आप लोग verification के लिए ले ज कि जाए इसके कितने copy लेंगे copy की बात की जाए तो आप लोग दोनों के दो-दो copy रख लेंगे जिससे आपको selection verification process में प्रॉब्लम नहीं होगी तो आप लोग इसके दोनों के दो-दो copy रख लेंगे बात की जाए तो एक ही certificate से आपका काम हो जाएगा बट दोनों रहेंगे आपको कुछ problem नहीं होने वाली है अब बात की जाए medical certificate के उपड़ जी दोस्तो में character निवाने वाला नहीं है बट कई कई verification में इसको लोग ले रहे और कई कई verification में इसको नहीं ले रहे है तो आप लोग इसको अपने verification में जयोब लेकिसल यह है क्यों और वहां पर अपना नॉर्मल चेकप करवा के वहां पर साइन करवा के बनवा सकते हैं बात कि जाए इसके कितने कोपी लगे तो इसके आपको तीन कोपी चाहिए और इसका आपको तीन कोपी पास में होने चाहिए जिससे आपको और सेलेक्शन में और आसानी प्रोसेस हो सकता चाहिए हम लोग बात करते हैं next documents के उपर अब बात की जाए कि आपके कितने फोटो कापी लगेंगे और कैसा फोटो कापी आपका होना चाहिए जिस तो सबसे बात की जाए कि जो आपका फोटो होना चाहिए वह अच्छा होना चाहिए और आप लोगों ने जो फोटो कापी फ इतने कोपी लेंगे कोपी की बात की जाए तो इंटीमेशन लेटर में पांच कोपी की रिक्वार्मेंट बताया है बट आप लोग इसके दस कोपी ले लिजेगा क्योंकि वहाँ पे चल के कैसा कुछ फोटो को लोग रिजर्ट कर देते हैं इसके थुरू अगर आपको आदा लोगों तक सेयर करें ताकि हम लोग मिल सकें नेक्स्ट वीडियो में धन्य बात दोस्तों